तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि portfolio क्या होता है, civil engineering का portfolio कैसे बनाता है और portfolio, portfolio क्यों बनाता है, portfolio में जो है क्या-क्या होना चाहिए। तो इस वीडियो में सारे जानकारी के जो है हम लोग जानने वाले हैं। तो अगर आप पहली बार आए हैं इस चैनल में तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलते रहे। इस चैनल में जो है civil engineering से रिलेटेड हमेशा जो है वीडियो अपलोड करते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो portfolio किसे कहेंगे? portfolio हम लोग जनरली है ओपन खाता, हिंदी मीनिंग होता है। तो portfolio के हम लोग उसे कहेंगे जिसको हम अपने नॉलेज के अंदर अच्छे से एक्सप्लेन कर सकेंगे या फिर उसे जो है दूसरों को जो है बता सकेंगे, तो उसे कहेंगे portfolio. जैसे, और portfolio बनाते क्यों हैं? क्योंकि जैसे कि civil engineering जो है रिज्यूम बनाता है, तो रिज्यूम अगर किसी कंपनी की या किसी कहीं भी कंपनी में जो अप्लाई करता है तो वहाँ पे रिज्यूम देकर जो है इंटरव्यू में जाता है, तो इस रिज्यूम को देखकर उसको पता होता है कि इस बंदे को जो है इतना सारा चीज़ आता है, इतना सारा चीज़ जानता है। तो portfolio जो है उसका एक प्रूफ है कि आप क्या क्या उसमें जो मेंशन किया है वो सच में जानते हैं कि नहीं। अगर आप portfolio बना के लेके जाते हैं तो उसको पता चल, इस portfolio से आपका पता चलता है कि आप सच में जानते हैं, क्योंकि portfolio में आप खुद को मेहनत करके बनाना पड़ता है। बनाने के साथ साथ उसमें आपको कैलकुलेशन करना पड़ता है, कहाँ कितना लेंथ लेना है, कहाँ कितना कवर लेना है, सब चीज़ जो है उसमें मेंशन किया रहता है। तो अगर आप portfolio बनाते हैं तो आपको जो कुछ अगर कहीं डाउट भी रहता है तो आपका डाउट क्लियर हो जाता है। और portfolio जो है आपका एक प्रूफ है कि आप जो रिज्यूम में आप मेंशन किए हैं वो सब रियलिटी है, वो सब रियलिटी में आप जानते हैं। यही है portfolio. अब मान लेते हैं कि portfolio में क्या-क्या, कौन-कौन सा portfolio बनाए, जैसे कि B B S, plinth beam bar, plinth bar बे, बार बेंडिंग स्केड्यूल। मतलब अगर एक, आप एक बार बेंडिंग स्केड्यूल का स्पेशलिस्ट है तो आपको जो है बी बी एस का portfolio बनाना पड़ेगा। जैसे कि सबसे पहले आपको फुटिंग का बी बी एस निकाल लीजिए, उसके बाद कॉलम का निकाल लीजिए, उसके बाद प्लिंथ बीम का निकाल लीजिए, उसके बाद स्लैब का निकाल लीजिए, उसके बाद बीम का निकाल लीजिए। ये सारे जो है आप बी बी एस निकाल के portfolio में बना दीजिए, जो है एक पी डी एफ बना लीजिए, या तो फिर कहे तो आप इसको एक नोटबुक में लिख लीजिए कि आपको यही आता है। तो कैसे मान लेते हैं कि फुटिंग, तो फुटिंग का बी बी एस आपको निकाल लेना है कि फुटिंग, अ, दो मीटर बाई दो मीटर का है, तो उसमें कितना कटिंग लेंथ कितना हुआ, उसका कवर कितना छोड़े, उसमें सारा डिटेल्स। जैसे कि मान लेते हैं कि एक दिख लेते हैं, देखिए इसको, इसको जो है हम लोग portfolio में कन्वर्ट कर देते हैं। जैसे कि बीम बी बी एस, अब इस बीम का जो है हम लोग बी बी एस निकालेंगे, तो इस बीम का साइज है दो सौ पच्चीस एम एम इंटू तीन सौ एम एम। बॉटम साइज ये हो गया, अप साइड ये हो गया, टॉप बेड।
अब इसका जो है हम लोग कटिंग लेंथ निकालेंगे। तो कटिंग लेंथ निकालने के लिए क्या करेंगे, L plus L D plus two, दो तरफ एल डी है और ये हो गया एल डिस्टेंस, तो ये बीच का डिस्टेंस हो गया three point seven metre. L हो गया दो तो दोनों तरफ है तो two into fifty into D, मतलब एल एल डी जो हम लेंगे फिफ्टी डी यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। इसका निकाल लिए चार हज़ार नौ सौ एम एम, यानी हम लोग का इस बीम का जो है टॉप मेन बार जो है हम लोग का चार हज़ार नौ सौ एम एम यानी फोर पॉइंट नाइन मीटर लंबा होगा। तो इसको कटिंग लेंथ हम लोग चार फोर पॉइंट नाइन मीटर पे कट करेंगे। ये हो गया हम लोग का cutting length of top bar. Minimum four bar होना चाहिए, किसी भी बीम में आपको मिनिमम फोर बार होना चाहिए। उसके बाद उसके बाद बॉटम एक्स्ट्रा बार निकाल लेते हैं। तो बॉटम एक्स्ट्रा बार कहाँ पे प्रोवाइड करना है, तो zero point one five into effective length L. Effective length किसे कहेंगे, जो कॉलम इस कॉलम के सेंटर से इस कॉलम के सेंटर के बीच की दूरी को हम लोग कहेंगे इफेक्टिव लेंथ, जो फोर मीटर है। तो एक्स्ट्रा बार हो गया zero point one five L. तो इसका मतलब हम लोग जो बॉटम में जो एक्स्ट्रा बार प्रोवाइड करेंगे वो यहाँ से zero point one five into L distance के दूरी पर जो है प्रोवाइड करेंगे। यहाँ से इतना दूरी, यहाँ से इधर का भी जो यहाँ से इतना दूरी पर हम लोग प्रोवाइड करेंगे, इसे कहेंगे बॉटम एक्स्ट्रा बार। तो एक लेंथ आ जाएगा जीरो पॉइंट पंद्रह into four hundred metre, four thousand metre M M, तो आ गया छः सौ, यानी इस कॉलम के सरफेस से आपको छः सौ एम एम दूरी पर जो है आपका बॉटम एक्स्ट्रा बार प्रोवाइड करना है। आपको ये भी लिख दिए bottom main bar cutting length, bottom का मेन बार कटिंग लेंथ बना लेते हैं तो सेम होगा, क्योंकि यहाँ पे दोनों का जो है बार का लेंथ डाया ऑफ बार जो है सेम है तो कटिंग लेंथ सेम होगा। Top extra bar, top extra bar का कटिंग लेंथ होगा आपका L D plus L effective length L dash by three minus bend. तो एल डी हो गया fifteen two D, effective length हो गया चार हज़ार M M divide by three minus one fifty minus two D. तो उसके बाद आ गया आपका एल डी हो गया, एल बाई थ्री हो गया, माइनस हो गया, माइनस मतलब आपको इस सेंटर से लेना है लेकिन आपको यहाँ से निकलना है तो आपको इसको हम माइनस कर देना है। तीन सौ एम एम से आधा यानी डेढ़ सौ एम एम आपको माइनस कर दिए तो आ गया। उसके बाद टू डी मतलब आपका बेंड नाइन्टी डिग्री बेंड हो रहा है तो दो, दो आपका डी माइनस हो जाएगा डायमीटर ऑफ बार। तो आपका कैलकुलेशन करने के बाद आंसर आ गया सत्रह सौ उनसठ पॉइंट थ्री एम एम आपको, मतलब आपका टॉप एक्स्ट्रा बार जो यहाँ पे लगेगा ये बार, तो उसका डाई लेंथ हो जाएगा सत्रह सौ उनसठ M M. Bottom extra bar या तो सेंटर एक्स्ट्रा बार कह सकते हैं। टोटल हो गया चार, चार हज़ार एम एम बीच से इस सेंटर, इस सेंटर से इस सेंटर, उसमें से हमको निकालना है टू इंटू इफेक्टिव लेंथ, जो इसको जो हम लोग यहाँ पे जो अप्लाई किए थे zero point five one five into into four thousand, इसको हम लोग यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। और जो है हम लोग को दोनों तरफ जो है छः सौ एम एम, तीन सौ एम एम करके जो है हम लोग का कॉलम है, तो उसका बीच का डिस्टेंस को माइनस कर देंगे तो हम लोग का आ जाएगा पच्चीस सौ एम एम। मतलब नीचे जो हम लोग को इस यहाँ पे बार प्रोवाइड करना है बॉटम में एक्स्ट्रा बार, तो उसको हम लोग पच्चीस सौ एम एम का यानी ढाई मीटर का कटिंग लेंथ हम लोग को निकाल के आ गया। तो हम लोग portfolio क्या, portfolio में क्या लिखेंगे, पहले बीम का ड्राइंग छापेंगे, उसके बाद इसको कॉलम का साइज लिखेंगे, बीम का साइज, उसके बाद सिमिलर इसी तरह टॉप कटिंग लेंथ निकालेंगे, मेन यहाँ पे चार बार मिनिमम देना है, बॉटम का एक्स्ट्रा बार कैसे निक-, निकालेंगे, कितना दूरी पर देना है, तो इसको कैलकुलेशन कर लेंगे। बॉटम मेन बार कटिंग लेंथ निकाल लिए, सेम हो गया उसका टॉप एक्स्ट्रा बार का cutting length, bottom extra bar का कटिंग लेंथ। इस तरीके से आप जो है बीम का कटिंग लेंथ निकाल लिए। इसी तरह फुटिंग का भी कटिंग लेंथ निकाल लिए इसी कैलकुलेशन करके। उसके बाद आपको प्लिंथ बीम का भी कैलकुलेशन निकालना है कटिंग लेंथ, उसके बाद स्लैब का भी, उसके बाद बीम का भी। ये सारे जो है आपको कैलकुलेट करके कटिंग लेंथ निकाल के आपको जो है यहाँ पे हम कलम में लिख लिया, आपको पीडीएफ में लिख लेना है, पीपीटी में, और जो है लिख के आपको प्रिंट आउट कर लेना है सारे को, और ऊपर में आपको लिख देना है कि portfolio ऑफ बीबीएस, और उसके बाद जो है आपको सबमिट कर देना है। इसी को कहेंगे हम लोग बीबीएस, बीबीएस का portfolio. आप चाहे तो अगर आप एक आर्किटेक्चर है तो आप आर्किटेक्चर का प्रो अपने से जो है portfolio बना सकते हो। उसके लिए आपको जो है आपको करना पड़ेगा क्या, आपको बहुत सारा ड्राइंग छापना होगा, बनाना पड़ेगा जो जो आपको आता है, और उसमें जो है आपको मेंशन करना पड़ेगा कलरिंग के साथ। तो इस तरीके से जो है आप अपना portfolio बना सकते हैं कहीं भी। आप अगर क्वांटिटी सर्वेयर है तो उसका भी बना सकते हैं। मतलब आपको जो आता है उसको लिख दीजिए, इसमें अच्छा बुरा नहीं होता है। हो सकता है कि आपसे अगर एक परफेक्ट ना बने, लेकिन आप पहली बार बना रहे हैं तो उसके दूसरे बार जो उससे अच्छा बनेगा। कहीं आप पर गलती अगर आपको महसूस हो रहा है तो उससे आप ठीक कर सकते हैं। तो आप ये को कभी नहीं सोचना है कि हमको एकदम परफेक्ट बनाना है। आपको बनाइए, अगर कहीं भी गलती होता है तो आपको सुधारने का मौका मिलेगा और उसके बाद उसको देख के जो है आप सुधार सकते हैं। तो इस तरीके से आप एक अच्छा portfolio बना सकते हैं अपने लिए। तो मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में portfolio के बारे में आपको सारे जानकारी मिल गए होंगे। फिर भी अगर कहीं आपको डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यहाँ तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ।